हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड का कक्षा बारहवीं का बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान का पेपर भाई। ठीक है जी, तो ओरिजिनल पेपर उपलब्ध नहीं उपलब्ध नहीं था किसी से पीडीएफ मंगा के, और ये मैंने डाउनलोड करके और वीडियो बनाया भाई। चलिए भाई शुरू करते हैं। खंड है, निम्न में से कौन सा प्राणियों का जगत है? तो इसमें आएगा डी एनिमेली। सेकंड, आभासी फल का उदाहरण है, इसमें आएगा डी अनानास। तीसरा, पादप कोशिका में प्रकाश संश्लेषण का स्थल है, इसका आएगा भाई बी क्लोरोप्लास्ट। चौथा, कार्बोहाइड्रेट का श्वसन गुणांक है, इसमें आएगा बी एक। उसके बाद है जीनोटाइप ए और ब्रैकेट के बाद बी किस मानव रक्त समूह के लिए उत्तरदायी है, इसका आएगा सी ए बी। छठा, निम्न में से कौन सा गैसीय पादप हार्मोन है जो कि फलों को पकने के लिए प्रेरित करता है? इसका आएगा इथाइलिन, ए आएगा इसका। उसके बाद हैजा का रोगजनक है डी विब्रियो कॉलेरी। पर्यावरण के सजीव घटक है बी जीव जंतु। आगे चलते हैं अभी सेक्शन बी, जिम्नोस्पर्म एवं एंजियोस्पर्म में कोई दो अंतर लिखी है। तो एंजियोस्पर्म में बीज फल में सुरक्षित रहते हैं, जबकि जिम्नोस्पर्म नग्न बीजी होता है। एंजियोस्पर्म में बीज अंडाशय में मिलता है, जबकि जिम्नोस्पर्म में यह मेगास्पोराफिल में लगे रहते हैं। ये इनमें दो अंतर हो गए और इनको मैच करना था भाई। तो एम्फीबिया है, एम्फीबिया मेंढक प्रजाति के अंतर्गत आता है भाई। और रेप्टिलिया बोलते हैं नाग, सरीसृप, छिपकली हो गई, गिरगिट हो गए, मगरमच्छ हो गए। एवीज के अंदर आता है कबूतर और मैमेलिया के अंदर मानव, यानी कि सभी स्तनपायी जीव हो गए। स्तनों से अपने बच्चों को दूध पिलाने वाले जितने भी है वो मैमेलिया होते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं भाई, पुष्पक्रम को परिभाषित कीजिए। पुष्पक्रम के पुष्पक्रम के प्रकारों को लिखिए। तो पुष्पाक्ष पर पुष्प लगने के क्रम को पुष्पक्रम कहते हैं, जो असीमाक्षी और ससीमाक्षी पुष्पक्रम पुष्पक्रम होते हैं भाई। असीमाक्षी पुष्पक्रम में मुख्य अक्ष पर पुष्प बढ़ता रहता है और इसमें सतत वृद्धि होती रहती है। फूल पार्श्व में अग्राभिसारी क्रम में लगे रहते हैं, जबकि ससीमाक्षी पुष्पक्रम के अंश की अक्ष की वृद्धि सीमित होती है। पुष्प स्थलाभिसारी क्रम में लगे रहते हैं।
उसके बाद अभी कीटाहारी पादप विषम पोषण दर्शाते हैं, जबकि वे प्रकाश संश्लेषण करने में सक्षम है, समझाइए। तो वे क्या भी कुछ हरिमाहीन या अहरित जीव जैसे कवक व कई पादप अकार्बनिक पदार्थों से कार्बनिक पोषण स्वयं बनाने में असमर्थ होते हैं। अतः ये जीव कार्बनिक पोषण के लिए बाहर के स्रोत पर निर्भर होते हैं। ये भोजन का निर्माण प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा नहीं कर सकते क्योंकि इनमें क्लोरोफिल का अभाव पाया जाता है तथा वे सी ओ टू ग्रहण नहीं कर सकते, इसलिए वे क्या करते हैं भाई, विषम पोषी पोषण दर्शाते हैं। आगे तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र है, तो इसमें डायग्राम बना था, बनाना था भाई। उसके बाद है किशोरावस्था में लड़कियों में विकसित होने वाले कोई द्वितीयक लैंगिक लक्षण लिखिए। तो पहला त्वचा का कोमल होना, दूसरा स्तन वृद्धि, तीसरा आवाज़ का कोमल होना, चौथा मासिक धर्म, पांचवा कूल्हों या नितंबों का चौड़ा होना। उसके बाद है पंद्रहवां प्रदूषण को परिभाषित कीजिए, प्रदूषण के किन्हीं दो प्रकारों को लिखिए। तो वायु, जल, मिट्टी आदि तत्वों का अवांछित द्रव्यों या पदार्थों द्वारा दूषित होना प्रदूषण कहलाता है। इसके प्रकार हो गए ध्वनि प्रदूषण हो गया, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण हो गया भाई। उसके बाद शरीर में प्रोटीन के कोई दो कार्य लिखिए। तो प्रोटीन शरीर में टूट फूट की मरम्मत का कार्य करता है, जैसे कि जो कोशिकाएं टूटती रहती हैं ना, उनकी मरम्मत का कार्य करता है। शारीरिक रचना में भाग लेता है। शरीर में उपापचयी क्रिया में एंजाइम जैव उत्प्रेरक का कार्य करता है। उसके बाद भी प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण अत्यंत आवश्यक है, कोई दो कारण लिखिए। तो प्राकृतिक संसाधनों की आवश्यकता के बावजूद उन्हें भविष्य के लिए सुरक्षित बचाकर रखा जाए, क्योंकि प्राकृतिक संसाधन सीमित है। उनका प्रयोग मितव्ययिता से किया जाए, क्योंकि ये मानव जगत के लिए अस्तित्व के लिए मूल आधार है भाई मानव जगत का। इनके बिना मानव जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। इन्हें दूषित व पूर्णतः नष्ट होने से बचाया जाए। आगे सूक्ष्म जीवों के प्रयोग द्वारा प्राप्त दो औद्योगिक उत्पादों को लिखिए भाई। तो कार्बनिक अम्ल हो गए भी, जैव सक्रिय हो गए, अणुस्रोत हो गए, अणुऊर्जा स्रोत एथेनॉल हो गया जो कि शराब निर्माण में, बियर निर्माण में प्रयोग में आता है भाई। उसके बाद एंजाइम हो गए जो क्या डेयरी उत्पादों में या औषधियाँ या दवाइयाँ निर्माण में काम आते हैं भाई। ये उत्पाद हो गए भाई। नेक्स्ट है जीव तनुकृत जीवों के उपयोग से बनने वाले दो टीकों का उदाहरण। तो पहला हो गया बीसीजी का टीका हो गया भाई, दूसरा हो गया खसरे का टीका और तीसरा रुबेला का टीका। बीसवां पराजीनी जीवों की उपयोगिता समझाइए। इनमें अनुवांशिक अभियांत्रिकी द्वारा विकसित जंतु जिसके जीनोम में किसी अन्य जंतु या पादप कोशिका के विजातीय वंचित लक्षण वाले जीन खंड, जीन या गुणसूत्र आदि को निषेचित कर दिया जाता है। ठीक है जी। और उनसे क्या चूहा, भेड़, बकरी आदि जैसे ट्रांसजेनिक जीव विकसित किए जाते हैं। तो इनके कार्य क्या हो गए? सामान्य कार्य की व विकास। और दूसरा इनके द्वारा क्या है, रोगों का अध्ययन किया जाता है भाई, इन पर टीकों का परीक्षण किया जाता है। ठीक है जी। जैविक उत्पाद में सहायक हैं, टीका सुरक्षा यानी कि इन पर टीकों का परीक्षण करके उसके बाद में मानव जाति पे उस, उसको प्रयोग में लाया जाता है, इसलिए पराजीनी जीवों की यह उपयोगिता होगी। एक प्रारूपिक पत्ती की बाह्य संरचना का वर्णन कीजिए। तो बाह्य प्रारूपिक पत्ती में क्या हो गया भाई? पहला पर्णाधार, पर्णवृत्त, पर्णफलक, पर्णफलक कोर। और इसके कार्य कौन से है? यह प्रकाश संश्लेषण क्रिया करती है भाई, यह भोजन निर्माण में सहायक होती है। पत्ती की पर्णरंध्रों में गैसों का विनिमय होता है। यह सी ओ टू को ग्रहण करती है, वातावरण को शुद्ध करती है तथा वाष्पोत्सर्जन में भाग लेती है, जिससे पादपों की विभिन्न जैविक क्रियाएं संपन्न होती हैं। और इसका डायग्राम बनाना था ऐसे, पर्णाधार हो गया, पर्णवृत्त हो गया, मध्य शिरा होगी, पर्णफलक, पर्णफलक शिखाग्र और पार्श्व शिरा, ये हो गया भाई। उसके बाद है सी थ्री व सी फोर पौधों में कुछ चार अंतर लिखिए। तो सी थ्री में, सी थ्री पौधों में प्रकाश संश्लेषण क्रिया कम होती है, जबकि सी फोर में प्रकाश संश्लेषण क्रिया ज़्यादा होती है। सी थ्री पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन प्रकाश में उच्च मात्रा में करते हैं, जबकि सी फोर पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन प्रकाश में नहीं करते। सी थ्री में प्रकाश श्वसन क्रिया होती है, सी फोर में प्रकाश श्वसन क्रिया नहीं होती। सी थ्री पौधों का पहला स्थिर उत्पाद फास्फोग्लिसरिक एसिड होता है और सी फोर पौधों का ऑक्सैलिक एसिड होता है। सी थ्री पौधों में अंतिम उत्पादन का स्थानांतरण धीमा होता है, जबकि सी फोर में अंतिम उत्पादन का स्थानांतरण तेज होता है भाई। इसके बाद इनको निम्नलिखित प्राणियों को बाह्यपोषी और अंतरपोषियों में वर्गीकृत कीजिए। तो स्तनधारी की है, स्तनधारी हो गए अंतरपो आंतरोष्मीय, मछलियाँ बाह्योष्मी, छिपकलियाँ बाह्योष्मी हो गई और पक्षी आंतरोष्मियाँ हो गए भी। और उसके बाद पत्ती कैसे डायग्राम बनाना था। उसके बाद नेक्स्ट है भी, भारत में जनसंख्या विस्फोट के लिए उत्तरदायी किन्हीं चार कारकों का वर्णन कीजिए। तो शिक्षा की कमी होगी, सामाजिक पिछड़ापन, निम्न जीवन स्तर, प्राचीन रूढ़ियाँ व मान्यताएं हो गई, बाल विवाह, संयुक्त परिवार, इस प्रकार के ये चार पांच कारण हो गए भी, इनका विस्तार से लिखना था भाई। उसके बाद क्या है भाई, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में गुणसूत्र अपसामान्यता को स्पष्ट कीजिए, मैं इसके दो विशिष्ट लक्षण लिखिए।
तो ये क्या होता है भाई? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में यह पुरुषों में होने वाला एक जन्मजात संख्यात्मक गुणसूत्रीय विकार है। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में एक्स गुणसूत्र की अधिकता या अधिसूत्रता के कारण होने वाला लिंग गुणसूत्रीय अनुवांशिक विकार है। मानव में कुल छियालीस गुणसूत्र होते हैं भाई, जिनमें से क्या है, चौवालीस क्रोमोसोम है जिनका लिंग लैंगिक निर्धारण में कोई योगदान नहीं होता। और दो पुरुष में एक्स वाई दो लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं और स्त्री में क्या एक्स एक्स पाए जाते हैं। तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में क्या होता है भाई, एक्स गुणसूत्र की अधिसूत्रता हो जाती है तथा एक अतिरिक्त एक्स गुणसूत्र आ जाता है, जिससे कि गुणसूत्रों की संख्या छियालीस की बजाय क्या होती है, चौवालीस प्लस एक्स वाई के स्थान पर सैंतालीस यानी कि चौवालीस प्लस एक्स एक्स वाई हो जाती है। कुछ परिस्थितियों में दो या दो से अधिक एक्स गुणसूत्र आने से गुणसूत्रों की संख्या अड़तालीस भी हो जाती है, जैसे चौवालीस प्लस एक्स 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 वाई। ठीक है जी, तो ये क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हो गया भाई, ये जो मैंने लिख रखा है, यानी कि एक अतिरिक्त अथवा एक अतिरिक्त एक्स या वाई गुणसूत्र आ जाता है भाई। ठीक है जी, तो उससे क्या होता है भाई, अधिसूत्री विभाजन में बाईस प्लस एक्स के स्थान पर चौबीस यानी कि बाईस प्लस एक्स एक्स गुणसूत्र आ जाते हैं। और इसके लक्षण क्या है भाई, लक्षण है छोटे वृषण, छोटा शिशन, बंध्या होना, स्त्रियों के समान स्तनों का विकास होना, चेहरे व शरीर पर बालों की कमी और हड्डियों का कमजोर होना, ये इसके लक्षण हो गए भाई। उसके बाद डीएनए को विस्तार पूर्वक लिखिए एवं न्यूक्लियोटाइड की तीन उप इकाइयाँ भी लिखिए। तो तीन उप इकाइयाँ हो गई, पेंटोज शर्करा, नाइट्रोजनिक क्षारक, फास्फोरिक अम्ल हो गया भाई। और ये इसका उदाहरण है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम का, यानी कि छियालीस गुणसूत्र के स्थान पर यहाँ पर एक एक्स ज़्यादा आ गया, यानी कि सैंतालीस हो गए। और यहाँ पे क्या है, दो एक्स ज़्यादा हो गए, अड़तालीस हो गए। और यहाँ पे एक एक्स और एक वाई ज़्यादा हो गया, उनचास हो गए। और रहने कितने चाहिए, छियालीस। एक्स एक्स अथवा एक्स वाई रहने चाहिए। उसके बाद अभी डीएनए, डीएनए हमारे शरीर की हर कोशिका में पाया जाता है। भी डीएनए कोशिका के केंद्र में पाया जाता है। इसकी संरचना घुमावदार सीढ़ीनुमा होती है। डीएनए का एक अणु चार अलग अलग घटकों से बना होता है, जिसे न्यूरो न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। एडिनिन हो गया, ग्वानिन हो गया, थाइनिन हो गया, साइरो साइटोसिन हो गया भी इनसे बना होता है। हर डीएनए की लंबाई 1.8 मीटर तक हो सकती है। अनुवांशिक गुणों को पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित करने में सहायक होते हैं। एडेनिन थाइनिन के साथ तथा ग्वानिन साइटोसिन के साथ अणु बनाता है। और ये होगी तीन उपइकाइयाँ। पेंटोज शर्करा, इसमें पांच कार्बन परमाणु होते हैं। नाइट्रोजनिक क्षारक प्यूर प्यूरिन व पिरिमिडीन होता है भी इसमें। और प्यूरिन क्या है भाई? एडिनिन तथा ग्वान, ग्वानिन के साथ अणु बनाता है। और पिरिमिडिन, थायमिन, यूरेसिन तथा साइटोसिन के साथ अणु बनाता है। तीसरा हो गया फास्फोरिक अम्ल। यह पेंटोज शर्करा और डीऑक्सीराइबोज के साथ फास्फोडाइएस्टर बॉन्ड के साथ जुड़ा रहता है। उसके बाद अभी वर्ग क्लास रेप्टेलिया के कोई दो विशिष्ट लक्षण, तो ये रेंगने वाले जीव हैं। त्वचा शुष्क खुरदरी व श्रृंगित होती है। इनके चारों ओर श्रृंगित शल्कों का बाह्य कंकाल होता है। ये प्रथम स्थलीय जीव हैं। श्वसन फेफड़ों द्वारा होता है और खोपड़ी एक कंधी होती है। और ये हो गए सांप हो गई, छिपकली, मगरमच्छ, गिरगिट, अजगर। और इनमें एक चित्र बनाना था कोई भी, जैसे आपने सांप का चित्र बना देते हैं। और इसके अथवा में है वर्ग क्लास मैमेलिया, यानी कि स्तनपायी जीव हो गए। इनकी त्वचा पर बालों का आवरण पाया जाता है। ये जंतु क्रियाशीलता व वृद्धि में अधिक सक्रिय होते हैं। ठीक है जी, ज़्यादा विकसित होते हैं। शिशु पोषण के लिए इनमें दुग्ध स्राव ग्रंथियां पाई जाती हैं। और ये उदाहरण हो गए मनुष्य हो गया, गाय, हाथी, लोमड़ी, जितने भी स्तनपायी जीव हैं वो मैमेलिया वर्ग कहलाते हैं भाई। और एक मैमेलिया का क्या करना था, डायग्राम बनाना था। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं भाई, कोशिकीय श्वसन को परिभाषित कीजिए। कोशिकीय श्वसन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा जीव कोशिका के कार्यों के लिए ऊर्जा प्राप्त करने के लिए भोजन के अणुओं को तोड़ने के लिए ऑक्सीजन का प्रयोग करते हैं। और उसके बाद ग्लाइकोसिस प्रक्रिया, इस प्रक्रिया के अंतर्गत ग्लूकोज के एक अणु का टूटने से पायरुविक अम्ल के दो अणुओं का क्रमिक निम्नीकरण होता है तथा इस श्रृंखला में एटीपी के दो अणुओं का शुद्ध लाभ होता है। इसके अतिरिक्त इस क्रिया में हाइड्रोजन के चार अणु भी मुक्त होते हैं। इसको बोलते हैं ग्लाइकोसिस प्रक्रिया। इसको दर्शाने वाला रेखा चित्र तो इस प्रकार बनाना था भाई। ग्लूकोज का अपघटन होता है एक अणु का, तो इससे पायरुवेट के दो अणु बनते हैं। ठीक है जी, और एटीपी ऊर्जा भी निष्कासित होती है। उसके बाद देखिए एटीपी से एडीपी का निर्माण होता है। ग्लूकोज का एक अणु हेक्सोज काइनेज की सहायता से क्या करता है भी, जी सिक्स पी का निर्माण करता है। उसके बाद फास्फोरिल फास्फोग्लूकोज आइसोमरेज की सहायता से क्या होता है भी, फ्रैक्टोज बनता है, एक छः बाई फास्फेट। ये इस प्रकार से आपने क्या करना था, पूरा इसका ये डायग्राम बनाना था। ये हो गया रेखीय चित्र। उसके बाद अभी कोशिकीय श्वसन को ये तो आ गया भाई कोशिकीय श्वसन। हाँ, परिसंचरण को परिभाषित कीजिए। परिसंचरण या वाहिका तंत्र अंगों का वह समुच्चय जो शरीर की कोशिकाओं के बीच पोषण तत्वों का यातायात करता है। इससे रोगों से शरीर की रक्षा होती है। शरीर का तापमान व पीएच स्थिर रहता है। अमीनो अम्ल अमीनो अम्ल विद्युत अपघट्य अपघट्य गैसें, हार्मोन, रक्त कोशिकाएं तथा नाइट्रोजन के अपशिष्ट उत्पाद आदि परिसंचरण तंत्र द्वारा संचारित किए जाते हैं। उसके बाद है मानव हृदय की बाह्य संरचना को समझाइए। तो हृदय पेशिया ऊतकों से बना चार कोष्ठकों का वह अंग है जो वक्ष के भीतर ऊपर की ओर दूसरी पर्शुका यानी कि पसली पसली के नीचे की ओर और छठी पसली के बीच बाईं ओर स्थित होता है। इसके दोनों ओर दाहिने व बाएं फुफ्फुस होते हैं। फुफ्फुस का आकार त्रिकोण के समान होता है, जिसका चौड़ा आधार ऊपर और विस्तृत आधार निम्न धारा नीचे की ओर स्थित होता है। इस पर एक दोहरा आवरण चढ़ा रहता है जिसमें जिसे हृदय आवरण कहते हैं। इसकी दोनों परतों के बीच थोड़ा स्निग्ध यानी कि चिकना द्रव्य भरा रहता है। ये होगी इसकी बाहरी संरचना। उसके बाद है मानव हृदय की बाह्य संरचना का नामांकित चित्र। तो डायग्राम ऐसे बनाने देना था अभी आपने। पल्मोनरी वाल्व हो गए, आर्टरी हो गई, एरोटिक वाल्व हो गए, ठीक है भी इस तरह डायग्राम बनाने देना था। उसके बाद है कृत्रिम कायिक प्रवर्धन को परिभाषित कीजिए। तो कृत्रिम कायिक प्रवर्तन कहते हैं जैसे अपने कलम नहीं लगाते भाई, किसी कोई दाव लगा दी या पौधों में या कलम लगा दी, उसको बोलते हैं कृत्रिम कायिक प्रवर्धन। पौधों में स्वयं कृत्रिम विधि से मानव द्वारा किए गए कायिक प्रवर्धन को कृत्रिम कायिक प्रवर्धन कहते हैं। इसमें मातृ पौधों के शरीर से विशेष विधि द्वारा एक अंश अलग कर लिया जाता है और फिर स्वतंत्र रूप से भूमि में उगाया जाता है। जिन पौधों में बीजों के अंकुरण में कठिनाई आती है उनमें यह विधि उपयोग की जाती है। तो कृत्रिम कायिक प्रवर्धन की किन्हीं दो विधियों का वर्णन कीजिए। एक हो गया कलम लगाना। इस विधि में पौधों के स्वस्थ शाखाओं से 20-30 सेंटीमीटर लंबे टुकड़े काट लिए जाते हैं और भूमि में आधे गाड़ दिए जाते हैं। कुछ समय बाद भूमिगत शाखा से जड़ें निकलती है तथा इसी स्थान से कक्षस्थ कलिकाएं विकसित होकर पौधों को जन्म देती हैं। ये हो गया कलम। दूसरा हो गया दाब लगाना। इस विधि में पौधों की भूमि के निकट वाली शाखा जो भूमि पर लटकती है वहाँ इसकी छाल को चाकू से छील देते हैं। इस शाखा को नीचे झुकाकर भूमि के अंदर लकड़ी की सहायता से इस प्रकार दबाते हैं कि कटा हुआ भाग भूमि के अंदर रहे। भूमि को बराबर सींचते रहते हैं। कुछ दिनों बाद कटे भाग से जड़ें निकल आती हैं। इस मात्र इसे मातृ पौधे से अलग करके काट कर नई जगह लगा देते हैं। ये होगी दो विधियां कायिक प्रवर्धन की। ठीक है जी। तो इसका दो विधियों का नामांकित चित्र तो पहले ये बनाना था एक चित्र आपने।
जैसे गमले में कोई कलम लगी ऊपर से काट देना भी, ऐसे कलम काट ली और जिसके साथ लगाना है ऐसे लगा के आपने क्या बीच में से टेप कर दिया भाई, ये होता है कलम लगाना। और ये हो गई दाब विधि, ठीक है जी। पौधे की कोई शाखा है उसको क्या है नीचे दबाकर छील कर और नीचे दबाकर सींच रहे रहते हैं। जब इसमें से जड़ें निकल आई तो इसको क्या करते हैं भाई, अलग करके लगा देते हैं। उसके बाद अभी मानव में जनन का प्रकार लिखे तो मानव में लैंगिक जनन जनन होता है भाई। मानव शुक्राणु की संरचना का वर्णन कीजिए और मानव शुक्राणु का नामांकित चित्र बनाइए। तो ये डायग्राम बनाना था भाई आपने। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया भाई इसलिए। और उसके बाद है जैव भू रासायनिक चक्र या पोषण चक्र को परिभाषित कीजिए, कार्बन चक्र समझाइए, कार्बन चक्र का रेखीय चित्र बनाइए यानी कि डायग्राम बनाना था। और इसके अथवा में है पारितंत्र को परिभाषित कीजिए, खाद्य श्रृंखला के निर्माण में भाग लेने वाले विभिन्न पोषण स्तर को समझाइए, एक पारिस्थितिक तंत्र में पोषण स्तरों का आरेखीय निरूपण का चित्र बनाइए। तो गाइस वीडियो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लंबा हो रहा है भाई, ठीक है, तो इसलिए मैं ये लास्ट वाले का उत्तर नहीं दे रहा हूँ, ठीक है भाई। ये बायोलॉजी का राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड का कक्षा बारहवीं का पेपर हो गया पूरा। आई होप आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब करें भाई। धन्यवाद।